नवरात्रि में मिलने वाले कई संकेत अपने आप में अद्भुत होते हैं। इनमें से कुछ संकेत तो भक्तजन साधारण सरल तरीके से समझ लेते हैं कि माता रानी आ चुकी हैं और खुशियों के भंडार भरने ही वाली हैं, परंतु कुछ खास संकेत ऐसे हैं जो भक्तजन नहीं समझ पाते। आज इन्हीं संकेतों के बारे में जानेंगे कि कौन से संकेत ऐसे बताए जाते हैं शास्त्रों में और अनुभव के माध्यम से जो कि माता रानी के स्वयं आने के सूचक है। लंबे समय से कोई रोग, कर्ज इत्यादि या कोई बाधा या बच्चों के विवाह, संतान संबंधी परेशानी जीवन में चल रही है तो उसका निदान होने वाला है और खुशियों का आगमन घर परिवार में होने वाला है। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहला, सबसे प्रामाणिक संकेत जो कि अपने आप में अद्भुत है, आज ही नहीं राजा महाराजाओं के समय से यह बात जो है पुष्टि की जाती है कि स्वप्न के माध्यम से अगर कोई शुभ संकेत नवरात्रि के दिनों में, इन 9 दिनों में आप कोई विशेष साधना के तहत या कुछ साधारण सरल तरीके से, आप गृहस्थ जन हैं, दिन भर अच्छे कर्म करते हैं, अच्छा सोचते हैं, माता रानी की भक्ति में लगे हैं और आपको रात को माता जी किसी भी स्वरूप में, साक्षात माँ का स्वरूप नहीं परंतु किसी कन्या के स्वरूप में कोई माता जी का दिव्य दरबार आपको जिसे आप मानते हैं, समझते हैं, दुर्गा सप्तशती, दुर्गा चालीसा और साथ ही दुर्गा माता का कोई भी मंदिर या दुर्गा माता की ध्वजा या दुर्गा माता के कोई भी स्वरूप, जैसे त्रिशूल हो गया, माता रानी के नेत्र उभरे हुए आपको दिख रहे हैं, या माता रानी का कोई भी शुभ जो है मंदिर जहां आपको श्रद्धा है या मन में जाने की इच्छा है या आप जिसके बारे में कहीं ना कहीं सोचते हैं कि जीवन में मुझे इस जगह जाने का मौका मिलेगा या साक्षात माता जी की कोई ज्योत या माता जी की कोई विशेष आपको आकृति दिखती है जो कि अपने आप में माता रानी को प्रदर्शित करती है, तो आप समझ लीजिए कि यह सबसे विश्वसनीय और सबसे विशेष संकेत कहा गया है जो कि शास्त्रों में भी वर्णित है। आपने पढ़ा होगा, समझा होगा, माता सीता को स्वप्न आया और साथ ही कई राजा रानी और कई देवी देवताओं को कई तरह से मानव जीवन में अनुभव होते हैं, जिस कारण से सुबह नींद खुलती है और उन्हें ऐसा आभास होता है कि भगवान जी ने स्वप्न में आकर उन्हें यह संकेत दिया है कि इस जगह पर मेरा मंदिर बनेगा या इस जगह पर वह मूर्ति प्रतिमा विराजमान है, तो ठीक वहाँ पर खुदाई कर दी जाती है या उस स्थान पर माँ के होने के ऐसे संकेत मिलते हैं जो कि अपने आप में प्रमाणिक होते हैं और उस जगह माता की मूर्ति मिलती है, शिवलिंग मिलता है या माता रानी का कोई स्वरूप मिलता है, कुल देवी मैया का कोई अंश मिलता है, जिस कारण से उस स्थान पर मंदिर बनते हैं या उनका विशेष एक स्थान निर्धारित किया जाता है। तो यह सबसे सत्य बात है जो कि अपने आप में अद्भुत है और सबसे विशेष है, जो कि शास्त्र प्रमाणिक जानकारी है और लोगों ने इसे अनुभव किया है और पूर्ण रूप से सत्य पाया है। और अगर आपको नवरात्रि के 9 दिनों में अगर माता रानी के इन स्वरूपों के दर्शन या माता रानी से जुड़ी हुई कोई इन वस्तुओं के अंश दिख रहे हैं, आपको अनुभव हो रहे हैं स्वप्न के माध्यम से, भले ही निद्रा का कोई भी पहर हो, तो समय दीजिए, माता रानी साक्षात खुली आंखों से आपको जो है दर्शन दे रही हैं और आपके मनोरथ जो लंबे समय से अटके थे, कहीं ना कहीं आप परेशान थे, हताश थे, हर जगह से हार गए थे, परंतु नवरात्रि के चमत्कारी दिनों में आपकी साधना का आपको फल मिलने वाला है। हो सकता है थोड़ा सा समय मिले परंतु लगे, परंतु नवरात्रि में अगर यह स्वप्न दिख रहा है तो समझ लीजिए माँ आपकी खुशियों के भंडार भरने वाली है। तो यह आपका पहला संकेत है जो आपको मिलता है तो अत्यधिक शुभ है। इसके बाद सबसे प्रमाणिक और सबसे श्रेष्ठ संकेत कहा जाता है, आपने जो ज्वारे बोए हैं और जो आपके घर पर जोत लगती है या आप दीपक लगाते हैं। सबसे पहले कई भक्तजन अखंड जोत लगाते हैं या नहीं भी लगा पाते तो साधारण दीपक तो लगाते ही हैं माता रानी के नाम का अलग से। अन्य देवी देवताओं का मैं हमेशा कहती हूँ नवरात्रि में अलग से दीपक लगाएं, परंतु माँ और अपनी कुल देवी के नाम का एक अलग से दीपक लगाने का प्रयत्न करें। यह बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। हमारे घर पर कोई विशेष व्यक्ति आते हैं, आमंत्रित होते हैं, तो हम उनके नाम का कुछ विशेष करते हैं, उनको उपहार स्वरूप देते हैं या उनके लिए कुछ विशेष भोजन बनाते हैं या कुछ उनके लिए विशेष करते हैं। तो ठीक यही बात यहाँ पर लागू होती है। अगर देवी मैया को प्रसन्न करना चाहते हैं तो उनके नाम का एक जोत अलग से लगाएं, दीपक लगाएं, साधारण सरल तरीके से कुलदेवी मैया का स्मरण करें, उनके नाम का भोग प्रसाद। मैं हमेशा आपसे शुरू दिन से यही बात कहती हूँ, तो आप सभी को आवश्यक रूप से जो है अगर उस दीपक के अंदर या अखंड जोत आपने जो जला रखी है माता के नाम की, अगर उसमें फूल आपको दिखाई देता है, पड़ता है, जिसमें माता रानी जो है नेत्र स्वरूप में या माँ का त्रिशूल बनता हुआ या माता रानी का जो है आ, किसी भी स्वरूप में कोई अंश दिखाई देता है, तो समझ लीजिए यह माता रानी के सुंदर स्वरूप के रूप में जाना जाता है। प्रसन्न हो जाइए, माता रानी काफ़ी प्रसन्न है आपसे और आपकी पूजा पाठ मंत्र जाप सफल होने वाले हैं। अगर माता रानी की जोत में फूल बनता हुआ दिख रहा है, वह किसी भी स्वरूप में हो सकता है। साथ ही खेतरी अर्थात ज्वारे जो बोए जाते हैं उसमें सुंदर स्वरूप में अगर जो है सफ़ेद रंग का या जो है एक विशेष जो है किसी भी स्वरूप में अन्य जो है खेतरी से अलग, ज्वारे से अलग कोई एक अन्य पौधा उगता है जो ज्वारे का ही एक अंश होता है परंतु उनसे अलग है। जैसे सफ़ेद ज्वारा बहुत शुभ माना जाता है, सफ़ेद खेतरी अगर एक दो ही मिलती है और कभी कभार ही मिलती है। खेतरी अगर आपकी भरी पूरी हुई है, बहुत सुंदर अवस्था में हरी भरी हुई है, तो यह भी परिवार में शुभता के रूप में जाना जाता है और समृद्धि के रूप में जाना जाता है। यह कोई कही सुनी बातें नहीं है, यह प्रमाणिक जानकारी है जो कि अपने आप में अद्भुत कही गई है। तो यह तो तीन जानकारियाँ हो गई जो अपने आप में अद्भुत है। साथ ही इन नवरात्रि के शुभ दिनों में अगर आप सभी के जीवन में आपको इन दिनों कोई गुलाब का फूल, कमलगट्टा या नारियल उपहार स्वरूप देकर जा रहा है या आपको जो है कहीं ना कहीं से किसी न किसी मंदिर इत्यादि से यह प्राप्त हो रहे हैं भेंट स्वरूप, तो यह भी माता रानी के साक्षात स्वरूप के रूप में और शुभता के रूप में देखा जाता है। तो आप सभी को प्रसन्न हो जाना चाहिए कि माँ की कृपा आपके जीवन में बन रही है। श्रृंगार की सामग्री भी इन दिनों आपको प्राप्त होती है तो भी यह अत्यधिक शुभता के रूप में जाना जाता है। साथ ही अगर आप इन दिनों माता रानी की पूजा करते हैं, किसी मंदिर में जाकर या अपने घर के ही मंदिर में आप पूजा करते हैं और आपके आँखों से, नेत्रों से झरझर आंसू बहने लगते हैं या आंखें नम हो जाती हैं या माँ को देखकर आपके मुख पर एक तेजस्व आता है, ओज सा बढ़ता है और आपकी दिनचर्या कहीं ना कहीं माँ की ओर लालायित होती है कि मैं माँ के लिए यह कार्य करूँ, माँ के लिए आपकी पूजा में समय लगता है और ऐसा लगता है कि माँ के लिए मैं और समय व्यतीत करूँ और आपको समय का आभास नहीं होता कि मेरा कितना समय व्यतीत हो गया है। और माँ की पूजा करते हुए नेत्रों से आंसू आना और निश्चित समय पर आपकी दिनचर्या अन्य दिनों अलग रहती है, परंतु नवरात्रि में सिर्फ आपके मन में यह आभास होता है कि मुझे इतने बजे उठकर दुर्गा सप्तशती या एक निश्चित समय पर नींद खुलना, अपने आंखों से आंसू आना, माँ की पूजा करते हुए सर्दी का सा एहसास होना और साथ ही रोंगटे इत्यादि खड़े हो जाना, यह भी शुभता के रूप में जाना जाता है कि माँ आपकी भक्ति से प्रसन्न है, वह आपको निश्चित समय पर उठा रही हैं कि आप भक्ति कर सके। आपके नेत्रों से आंसू आ रहे हैं, मुख पर तेजस्व है और साथ ही मन लालायित है, आपको समय नहीं इतना हो पाता है तब भी आप पूजा में अग्रसर होते हैं, मन मस्तिष्क साथ दे रहा है, तो यह बहुत शुभता के रूप में जाना जाता है कि माँ आपको भक्ति के क्षेत्र में अग्रसर कर रही हैं और आपके मनोरथ सिद्ध हो रहे हैं। हालांकि यह सभी अलग-अलग भक्तों के हिसाब से अलग-अलग अनुभव होते हैं, इनमें जो है अपनी-अपनी मनोधारणा भी होती है और माँ के स्वरूप में किस भक्त को कौन सा जो है संकेत दे, यह माँ की महिमा जाने, परंतु व्यक्ति को मिलते जरूर हैं इन दिनों संकेत। साथ ही इन दिनों स्वप्न में गौ माता दिखाई देना, साथ ही उल्लू इत्यादि के दर्शन होना या कोई कुंवारी लड़की या आपको उपहार स्वरूप कोई विशेष रूप से लाल रंग की वस्तु देता है तो भी शुभता के रूप में इसे जाना जाता है। माँ को धन्यवाद करें और उनका आभार करें और मुझे बताइए आपको इनमें से कौन से जो है संकेत प्राप्त हो रहे हैं। निरंतर रूप से अष्टमी, नवमी और नवरात्रि से संबंधित वीडियो चैनल पर आ रही हैं, उन्हें देखकर आप बहुत सारा ज्ञान अर्जित करें। अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, जय माता दी।